हेलो एवरीवन, आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छा ही होंगे। आज हम class tenth economics money and credit का थर्ड पार्ट पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हम लोग दो पार्ट पढ़ा चुके हैं, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो बिल्कुल जाके देखिए क्योंकि ये रिलेटेड है। इस पार्ट में हम लोग खास करके पढ़ने वाले हैं Loan Activities of bank, यानी कि हम लोग का एक उद्देश्य रहता है कि हमारा जो बचा हुआ मनी हम क्या करते हैं, सेविंग कर देते हैं। और कहाँ सेविंग करते हैं, बैंक में सेविंग करते हैं। बैंक उसी मनी से क्या करता है, हमें कुछ इंटरेस्ट रेट देता है। तो ये इंटरेस्ट रेट लाता कहाँ से बैंक? ये इंटरेस्ट रेट लाने के लिए बैंक क्या करता है, एक Loan Activities कराता है। और ये Loan Activities किस तरह होता है, इसी को आज हम पढ़ने वाले हैं। सपोज टू that आप एक डिपॉजिटर से, ये डिपॉजिटर जाके बैंक में जमा करते हैं। ये बैंक बंद है, कोरोना है इसी नाम से बैंक बंद है, लेकिन याद रखिए जब पैसा जमा करते हैं उसी को इमेजिन करके चलेंगे। ये बैंक जाके बैंक में ये पर्सन, इसी तरह बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बैंक में मनी जमा कर देते हैं। बैंक क्या करता है, इस मनी से कुछ परसेंटेज अपने पास रखता है। और इंडिया में खास करके वो कितना परसेंट है, fifteen percent. Fifteen percent money क्या करता है, अपने पास रखे रहता है। और ये फिफ्टीन परसेंट मनी क्या करने के लिए रखता है, जैसे कि मान लीजिए कोई, अ, डीडी मांगने गया, डी-, डिमांड डिपॉजिट, यानी कि किसी को विड्रॉ करना है पैसा, वो सभी से देने है कि नहीं, और मेंटेनेंस वगैरह के लिए वो फिफ्टीन परसेंट अपना पैसा रखता है। और जो बचा हुआ एट्टी फाइव परसेंट मनी वो क्या कर देता है, वो दे देता है बोरो, यानी कि Loan Activities में लगा देता है। बैंक के पास बहुत सारे लोग जाते हैं लोन करने के लिए, तो बैंक क्या करता है, आप ही लोगों का पैसा को क्या कर देता है, ये बोरोवर्स को दे देता है। और बोरोवर्स को जब देता है कुछ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट में देता है, यानी कि ब्याज में कुछ देता है। और ये जो ब्याज है ज़्यादा होता है बैंक जब देता है उसको, किससे ज़्यादा होता है ना, हम जब डिपॉजिटर रहते हैं तो हम, हम भी कुछ जब पैसा जमा करते हैं, हमें भी बैंक कुछ एक्स्ट्रा मनी देता है, जिसको इंटरेस्ट रेट बोला जाता है। हम लोग का इंटरेस्ट रेट थोड़ा कम होता है, लेकिन अगर कोई लोन लेता है उस मनी से तो बैंक उन लोगों से थोड़ा इंटरेस्ट रेट ज़्यादा लेता है। और उसी इंटरेस्ट रेट से क्या करता है, वो हमें क्या कर देता है, हमें वो पैसा ज-, जब ज़रूरत होती है वापस दे देती है, और बैंक थोड़ा अच्छा उसमें से कमाई कर लेता है। यानी बैंक अपना पैसा, हमारे पैसे को लेकर वो दूसरे को दे देता है और दूसरे से पैसा कमा के हमको भी दे देता है। एक प्रकार का इंटरमीडिएट का रोल काम किया, एक इंटरमीडिएट निभाया, यानी कि मीडिएटर का काम किया। और इस प्रकार एक्टिविटीज को Loan Activities of banks नाम से जाना जाता है। मैं I hope ये वाला आप लोगों को समझ में आ गया है। पेज नंबर फोर्टी टू में है, आप लोग देख सकते हैं। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं टू डिफरेंट credit सिचुएशन। इसमें Waht is credit सबसे पहले हम लोग देखेंगे। पहले मैं समझा देता हूँ, फिर डेफिनेशन को देखेंगे। सपोज टू that एक पर्सन क्या करता है, पर्सन ए पर्सन बी को कुछ पैसा देता है।
और बदले में पर्सन बी क्या करता है, उससे प्रॉमिस करता है कि मैं पैसा आपका वापस दे दूंगा कुछ इंटरेस्ट रेट के साथ, तो वो क्या हो गया, आप लोग का credit हो गया। कोई पैसा देगा, कोई सर्विसेज देगा, या हो सकता है कोई गुड्स दे देगा, उसको वापस करना होगा। बी पर्सन जो है उसको ज़रूर वापस करेगा, अगर वापस नहीं करता वो लोन नहीं होगा या credit नहीं होगा। डेफिनेशन को देखते हैं। Credit और loan refers to an arrangement in which the lender यानी कि देने वाला supplies the borrowers with money, goods और सर्विसेज। बोरोवर्स को कुछ कुछ दे सकता है, मनी दे सकता है, गुड्स और सर्विसेज दे सकता है, और बदले में उसको एक प्रॉमिस करना पड़ेगा, किसको, जो लेने वाला, लेने वाला को एक प्रॉमिस करना पड़ेगा कि मैं आपका पैसा फ्यूचर में ज़रूर वापस कर दूंगा। तो वो हो गया credit. और credit डिफरेंट टाइप्स हो सकता है, और ये डिफरेंट टाइप को जानने के लिए हम एग्जाम्पल समझेंगे नेक्स्ट पेज में। टू एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे। एग्जाम्पल वन में फेस्टिवल सीजन, यानी कि एक कौन कोई भी एक त्यौहार था, उस त्यौहार में एक शूज मेकर के पास जिसका नाम है सलीम, ये सलीम के पास एक बड़े कंपनी ने ऑर्डर देता है जो सलीम जी आप एक काम कीजिए, थ्री थाउजेंड पेयर जो है शूज आप हमें बना के दे दीजिए, हम आपके सब सामान को खरीद लेंगे। सलीम के पास पैसा नहीं था, थोड़ा गरीब था, तो सलीम किस प्रकार से वो शूज को बनाएगा, उधारी लाएगा, credit करेगा, और जो लोन करेगा वो लोन कहाँ से लाएगा, वो वो लोन दो तरीके से ला सकता है। तरीका वन में आप लोग को बता रहा हूँ। उसको एक कच्चा माल चाहिए, शूज बनाने के लिए कुछ कच्चा माल चाहिए। उस कच्चा माल जो दुकान वालों के पास जाएगा या बड़ा सा शोरूम के पास जाएगा, उसको बोलेगा भैया आप मेरे को कच्चा माल दे दीजिए, मैं तीन सौ, तीन हज़ार पेयर सामान ऐसे खरीदा हूँ, मैं आपको क्या करूँगा, जब वो पार्टी से मिल जाएगा, जो कंपनी से मेरे को पैसा मिल जाएगा, आपको वापस कर दूंगा। ये बड़े कंपनी था, ये बोला हाँ ठीक है आप कच्चा माल ले जाइए। इस प्रकार से लाके वो तीन हज़ार पेयर खरीद बना दिया और कंपनी को बेच दिया। कंपनी को बेचने के बाद कंपनी से जो पैसा मिला वो पैसा से क्या कर दिया, ये अपने जो कच्चा माल जहाँ से लाया था, रॉ मटेरियल जहाँ से लाया था, वो दे दिया। लेकिन दूसरे क्षेत्र में क्या हुआ, सलीम जो है उसको कोई कंपनी नहीं दिया। सपोज टू that वो कच्चा माल जहाँ से लाना था, रॉ मटेरियल जहाँ से लाना था, वो रॉ मटेरियल्स वाला नहीं जाएगा। तो वो क्या करेगा, कंपनी को डायरेक्ट बोलेगा देखिए आप एक काम कीजिए, मेरे को कम से कम कुछ एडवांस दे दिए, वन थाउजेंड पेयर बनाने के लिए कुछ एडवांस दे दीजिए, फिर मैं आप लोगों को बनाऊंगा। तो ये क्या करेगा, कंपनी उसको वन थाउजेंड पेयर बनाने के लिए एक एडवांस दे देंगे और सलीम क्या कर देगा, वन थाउजेंड पेयर दे देकर वो क्या कर देंगे, वन थाउजेंड पेयर के लिए जो कच्चा माल के लिए पैसा मिला था उसमें से कुछ पैसा दे देंगे, तो उसका भरोसा हो जाएगा और ये क्या कर देगा, सब सामान दे देगा। यानी कि कुल मिला के क्या हुआ ना, सलीम जो है अपना बिजनेस बढ़िया से चला पाया। उसके पास पैसा नहीं था, उधारी लेकर बढ़िया तरीके से वो अपना जीवन को बिता पाया और अपना बिजनेस चला पाया।
सेकेंड एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे सपनाज प्रॉब्लम। सपना क्या है, एक जो लेडी है जो एक फार्मर है, उसके पास थ्री एकड़ ज़मीन है, वो ज़मीन में वो खेती करेगी, लेकिन उसके पास पैसा नहीं है, बहुत गरीब है। तो वो क्या करेगी, एक मनी लेंडर के पास जाएगी। गांव से साहूकार आप लोग जानते होंगे, साहूकार के पास जाएगी और साहूकार से क्या लेगी, पैसा लेगी। साहूकार से पैसा लेकर क्या करेगी, खेती कर देगी। सपोज टू that उसमें कोई भी प्रकार का नेचुरल कैलामिटीज आ जाता है, फ्लड, फेमिन, साइक्लोन, इस प्रकार का चीज़ आ जाता है, जिसके चलते इस बार जो है उसका खेती अच्छा नहीं हुआ, जो एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्ट है वो अच्छा नहीं निकला। तो जो पैसा जो उधारी लाई थी सपना नहीं चुका पाई। फिर वो सोची कि अगले बार मैं क्या करूँगी, अगले बार फिर उधारी ला के एकदम अच्छे से फसल होगा और उस प्रोडक्ट से मैं बेच के जो साहूकार जी को पैसा वापस कर दूंगा और मेरा जो, अ, लोन है वो चुकता हो जाएगा और मेरे एग्रीकल्चर ठीक हो जाएगा। लेकिन सेकंड बार जो वो खेती की उसके लिए उसको क्या है, फर्टिलाइजर्स वगैरह अच्छे से यूज़ करना पड़ा, पेस्टिसाइड्स वगैरह अच्छे से यूज़ करना पड़ा, जिसके चलते उसका ज़्यादा खर्चा हो गया। और प्रोडक्ट जितना भी आई उसका लोन पिछले बार के लोन और इस बार के लोन मिला के और ज़्यादा हो गया, जिसके चलते सपना जो है अपना क्या नहीं कर पाई, अपना जो लोन लाई थी, जो credit लाई थी, वो credit को नहीं चुका पाई। जब क्यों नहीं चुका पाई तो प्रॉब्लम हुआ। फिर धीरे धीरे ऐसे एक दो साल होने के बाद उसको लगा कि मैं चुका नहीं पाऊंगी, तो जो तीन एकड़ ज़मीन था, थ्री एकड़ ज़मीन, उसमें से क्या कुछ हिस्सा को वो बेच दी और बेच के क्या की, वो मनी लेंडर जो साहूकार है उसको दे दी, यानी कि उसका बहुत लॉस हुआ। कुल मिला के ये दोनों एग्जाम्पल से हमें एक चीज़ मिले, जो credit का दो साइड, साइड है, एक हो गया आप लोग का पॉजिटिव साइड और दूसरा हो गया नेगेटिव साइड। पॉजिटिव साइड्स में हम देखें जिसमें रिस्क, रिस्क जो है वो कम है, एकदम कम रिस्क लेना पड़ रहा था, जैसे कि सलीम के लिए मैं बता रहा था। और नेगेटिव साइड में हम लोग को ज़्यादा रिस्क लेना पड़ रहा है, जैसे कि सपना के बारे में बता रहा था, बेचारी सपना को अपने ज़मीन बेचना पड़ा। It means credit जितना अच्छा है उतना बुरा भी है। अगर आपके साथ दे देगा तो आप बहुत फायदेमंद हो जाएंगे, अगर नहीं देगा तो आप प्रॉब्लम में भी पड़ सकते हैं। अगले चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं terms of credit. Thank you for watching Lesson Digest. Subscribe करना मत भूलिए और शेयर कमेंट जरूर करें। जय हिंद।